हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आपके अपने YouTube channel PGEXCELLENCE CLASSES में। यार आज का एजेंडा मेरा रहने वाला है trigonometry table with trick कि याद कैसे करें, मेमोराइज कैसे करें, ठीक है, ताकि एग्जाम में हमें जल्दी से याद आ जाए सारी वैल्यूज। और उसके बाद हम करेंगे कुछ क्वेश्चन के साथ, अगर प्रैक्टिकल करेंगे तो बहुत बेस्ट रहेगा। तो यार अगर आप चैनल से न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा जुड़े इस चैनल से। इस चैनल पे सॉल्यूशंस भी है, कॉन्सेप्ट भी है, ठीक है, जो कि दोनों मेन रहता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू और कॉम्पिटेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो यार वीडियो को लास्ट तक देखें, कैसी लगी बताना, लाइक करना, कमेंट करना, और जो डाउट्स होगा उसको भी बताना कमेंट्स में, ताकि मैं उसके ऊपर एक अलग से वीडियो ला सकूँ, ठीक है। सो यार गाइस शुरू करते हैं हम आज का अपना video.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Sir board पे आप लोग देख रहे हैं कि trigonometry लिखा हुआ है, CBSE NCERT class tenth का है। तो आज का एजेंडा अपना रहेगा trigonometry table trick के साथ, वो भी question based on exercise 8.2 NCERT, ठीक है। एनसीईआरटी क्वेश्चन भी हम करेंगे, लेकिन उससे पहले हम समझेंगे कि उन क्वेश्चन को करने के लिए हमें क्या बेस चाहिए। तो बेस अपना रहेगा trigonometry टेबल्स, जिसमें हम 0, 30, 45, 60 एंड 90 डिग्रीज के एंगल्स से डील करेंगे, ठीक है। तो मैं बताता हूँ कि टेबल ये बनाई कैसे जाती है, ठीक है। ये अपने छह एंगल से trigonometry के sine, cos, tan, cot, secant, cosecant, ठीक है। तो अब यार बनाना कैसे, एक ट्रिक बताता हूँ। सबसे पहले ना एक रो याद करनी है साइन वाली, तो आप सारे टेबल अपने आप बना सकते हो। सबसे पहले क्या करना है, 0 1 2 3 4, ठीक है, इतना समझ आ गया। सबको 4 से डिवाइड कर दो, ये ट्रिक है, ठीक है। अब सबको अंडर रूट कर दो, कर दिया अंडर रूट। ये कितना आ गया 0, ये कितना आया 1/2, ये कितना आया 1/√2, ये कितना आया √3/2, ये कितना आया 1। तो हमने देखा 0, जब साइन थीटा जो है जब 0 टू 90 डिग्री जा रहा है तो वो इंक्रीज कर रहा है 1 की तरफ, ठीक है। जैसे जैसे एंगल इंक्रीज हो रहा है साइन थीटा का, तो उसकी वैल्यू भी इंक्रीज हो रही है, और मैक्सिमम वैल्यू 90 डिग्री पे क्या है, 1 है। नेक्स्ट कॉस कैसे निकालेंगे। कॉस में क्या करना है, जो आपने साइन लिखा है उसको जस्ट उल्टा साइड से लिखना शुरू कर दो, रिवर्स, 1 √3/2, 1/√2, 1/2 यानी ये 0, ठीक है। अब टेन, टेन क्या होता है, sine theta by cos theta. Tan theta क्या होता है, sine theta by cos theta. Sine क्या है 0, ये है 1, ये हो गया 0, मैंने लिख दिया 0। इसको डिवाइड करो, 1/2 डिवाइड बाई √3/2, 2 से 2 कैंसिल, 1/√3। अब sine theta by cos theta, इसको डिवाइड करेंगे, सेम है तो हो जाएगा 1, 2 से 2 कट जाएगा √3। अब 1/0, ठीक है। अब क्या होगा, tan theta 1/0, 0 आएगा जी नहीं, 1/0 मतलब हम ऐसी क्वांटिटी से हम डिवाइड कर रहे हैं जिसका कोई मीनिंग नहीं है, ठीक है।
मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, tan theta equal to sine theta by cos theta क्या हो जाएगा, वन बाई जीरो इस केस में। तो ये क्या जीरो होगा? जी नहीं, ये होगा अनडिफाइंड, मीन्स इन्फिनिटी, मीन्स ऐसी वैल्यू से डिवाइड करेंगे जो एग्जिस्ट ही नहीं है, हमें पता ही नहीं है, तो हम जीरो कैसे लिख सकते हैं? जबकि जीरो बाई वन का मतलब होता है कि हम वन से डिवाइड करें जीरो को तब वो जीरो आता है, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट को समझ लेना अच्छे से, वन बाई जीरो कभी भी डिफाइंड नहीं होता, तो ये नॉट डिफाइंड होगा। नेक्स्ट है कॉट। कॉट क्या होता है? Cos by sine. Tan क्या होता है? Sine by cos. कॉट क्या होता है? Cos by sine. Cos by sine क्या हो जाएगा? वन बाई जीरो, तो ये फिर से अनडिफाइंड हो जाएगा। अब या तो कॉट को टेन का उल्टा लिख दो या फिर कॉस बाई साइन कर दो, तो टेन का उल्टा क्या हो जाएगा? रूट थ्री, ये हो जाएगा वन, हो जाएगा वन बाई रूट थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे आओ, कॉट क्या बताया था मैंने? Cos by sine zero by one. Question करने से पहले एक ये कॉन्सेप्ट बता देता हूँ, zero by zero equal to infinity, one by zero equal to infinity, zero by one equal to zero. Okay, क्यों? क्योंकि ये ऐसा नंबर है जो हमें पता ही नहीं है ना यार, डिवाइड करेंगे तो इन्फिनिटी ही तो आएगा, ठीक है। तो ये छोटा सा एक कॉन्सेप्ट था, तो इसे ध्यान रखना। Two, question number one part first, sine sixty degree into cos thirty degree plus sine thirty degree into cos sixty degree, ठीक है। अब हमसे पूछा है यार कि इसको इवेलुएट करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन है एनसीईआरटी का, तो अब हम सॉल्यूशन करते हैं। तो साइन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, ठीक है, अभी मैंने आपको टेबल बताया था ना यार, उसकी ना फर्स्ट लाइन याद कर लो, ठीक है। उसके बाद उसको रिवर्स करके लिखना। फिर टेन के लिए साइन बाय कॉस होता है और कॉट के लिए कॉस बाय साइन होता है। और ऐसे ही अगर आपको याद करने में थोड़ी डिफिकल्टी हो रही है वोकली वर्बली, तो फिर आपको क्या करना है, एग्जाम में जो होगा आपको साइड में रफ रफ बना के कॉलम वहाँ पे टेबल बना लेना है, ताकि आप वैल्यूज़ को जल्दी से लिख सको, ठीक है। और साइन थर्टी क्या होता है, one by two, cos sixty भी वन बाई टू, ठीक है। मैंने कैसे लिख दिया क्योंकि मुझे याद है टेबल, ठीक है। आप लोग भी प्रैक्टिस करोगे तो आपको याद हो जाएगी। तो साइन सिक्सटी कितना है, root three by two, cos thirty कितना है, root three by two, plus sine six, sine thirty कितना है, one by two into one by two.
तो हो जाएगा root three into root three कितना होता है थ्री, तो two into two four plus one by four, तो कितना आ गया फोर बाई फोर, इसका आंसर आ गया वन। ठीक है, इतना आसान था ना। अगर हमें वैल्यूज पता नहीं होती टेबल की तो हम कैसे करते इस क्वेश्चन को, बिल्कुल होता ही नहीं। तो आओ इसका सॉल्यूशन करते हैं। हमें पता है tan forty five degree equal to one होता है, cos thirty root three by two होता है और साइन सिक्सटी भी रूट थ्री बाई टू होता है। ठीक है, इतना हो गया। तो आओ वैल्यू पुट करते हैं, टू इंटू वन का square plus cos thirty root three by two का square minus sine root three by two square, हो गया two plus three by four three by four, ये तो कैंसिल हो गया, इसका आंसर आ गया टू, है ना सिंपल। यार अगर हमें वैल्यूज पता नहीं होती तो हम कैसे निकालते हैं, ठीक है, यही बात है। तो हम क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ चलते हैं। इसके दो पार्ट रिमेनिंग है, उसे आपको खुद करना है क्योंकि वो सिंपल सेम पैटर्न पे है। ठीक है, question number two first part, two tan thirty degree one plus tan square thirty degree. अब हमसे इसने पूछा है choose the option and justify your answer. हमें ऑप्शन दिए हैं sine sixty degree, cos sixty degree, tan sixty degree, sine thirty degree. ठीक है, हमें ये ऑप्शन दिया, हमसे पूछा है कि आंसर को आपको चूज करना है। ठीक है, तो हमें क्या पता है टेन थर्टी डिग्री कितना होता है, वन बाई रूट थ्री। ठीक है, क्योंकि टेन थर्टी होता है वन बाई रूट थ्री, तो ये हो जाएगा two by root three divide by one plus one by three. तो मैं इसको सॉल्व करता हूँ, टू बाई रूट थ्री ये हो जाएगा, एलसीएम लेंगे, यहाँ पे हो जाएगा फोर बाई थ्री। ठीक है, तो two into three divide by root three into three, sorry root three into four. ठीक है, इतना समझ आया। टू से टू कैंसिल, तो हो जाएगा three by two root three. अब देखो कोई भी वैल्यू हमारी किसी भी एंगल की ऐसे फॉर्म में तो होती नहीं है, तो इसको हम सही फॉर्म में करेंगे।
Three by two root three है ना, एक काम करो रूट थ्री से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दो, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, three root three divide by two into three, इससे कट जाएगा तो रूट थ्री बाई टू आ जाएगा। तो रूट थ्री बाई टू किसकी वैल्यू होती है इन चारों में से, रूट थ्री बाई टू तो साइन की वैल्यू होती है, तो साइन सिक्सटी हमारा आंसर है। क्यों? क्योंकि हमने सॉल्व किया, हमें पता चला कि इसकी जो वैल्यू आई रूट थ्री बाई टू आई। पहले तो three by two root three आई, लेकिन हमें तो पता है कि किसी भी एंगल की वैल्यू इस फॉर्म में नहीं आती, तो फिर हमने क्या किया, उसको रूट थ्री बाई टू की फॉर्म में चेंज कर दिया, मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया रूट से, ताकि हम नीचे से रूट हटा सके डिनोमिनेटर से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसके जो क्वेश्चन है सारे सेम है, ठीक है। मैं आपको क्वेश्चन नंबर थर्ड कराता हूँ, लिटिल बिट ट्रिकी। इसमें पूछा है if tan A plus B equal to root three and tan A minus B equal to one by root three, जहां पे A plus B angles less than ninety है और ग्रेटर देन जीरो है। इसका मतलब क्या हुआ कि ए और बी एंगल्स एक्यूट हैं, ठीक है, लेस देन नाइन्टी है ना दोनों का सब, मतलब दोनों एक्यूट एंगल हैं। हमसे पूछा find A and B, find A and B. देखो यार trigonometry table पता होगी तब तो तुम इसको मिनटों में कर दोगे, सेकेंड में भी कर सकते हो। देखो मैं बताता हूँ, tan A plus B equal to root three, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, टेन की वैल्यू रूट थ्री कहाँ पे आती है, जी हाँ टेन सिक्सटी डिग्री पे आती है, सही बात। तो ए प्लस बी क्या हो गया, सिक्सटी डिग्री हो गया। नेक्स्ट है, इसको हम पहली क्वेश्चन ले लेते हैं। नेक्स्ट है tan A minus B equal to one by root three. तो टेन की जो वैल्यू होती है, मैं टेन की क्यों ले रहा हूँ, साइन और कॉस की वैल्यूज क्यों ले रहा, क्योंकि यार मुझे ना कट करना है, मुझे ए और बी के वैल्यू निकालनी है, तो मुझे टेन को हटाना है, इसलिए मैं टेन की वैल्यू ले रहा हूँ यहाँ पे, टेन थर्टी डिग्री, ठीक है। टेन से टेन कैंसिल, तो क्या हो गया A minus B equal to thirty degree, ठीक है। इतना समझ आया? चलो दो इक्वेशन बन चुकी हैं।
ठीक है, दो इक्वेशन आ गई थी, एलिमिनेशन मेथड लगा दो, प्लस माइनस कैंसिल, ठीक है, तो हो गया two A equal to ninety, A कितना हो गया ninety by two equal to forty five, ठीक है, ए कितना हो गया फोर्टी फाइव डिग्री हो गया। जब ए आ गया तो बी भी तो आ जाएगा, ये आ गया फिफ्टीन डिग्री, ठीक है, तो ए प्लस बी कितना आ गया हमारा, ए आ गया हमारा फोर्टी फाइव डिग्री, बी आ गया हमारा फिफ्टीन डिग्री, ठीक है, तो हमने वैल्यू निकाल ली A equal to forty five degree, B equal to fifteen degree, ये अपना आंसर हो गया, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी यहाँ पे सॉल्व हो गया, कुछ नहीं किया है, बहुत आसान है, ठीक है। टेन की वैल्यूज अगर आपको पता है कि टेन रूट थ्री कहाँ पे होता है, तो मैंने लिख दिया टेन सिक्सटी डिग्री, तो टेन से टेन कैंसिल हो गया, ए प्लस बी आ गया। ऐसी वन बाई रूट थ्री आपको पता है थर्टी डिग्री पे आता तो ये कैंसिल हो गया, ठीक है। उसके बाद मैंने एलिमिनेशन मेथड लगा दिया जो कि हमने लीनियर पेयर में पढ़ा था, ठीक है, तो फिर वहाँ से ही आपको कोरिलेट करना। अगर आपने वो lectures नहीं देखे तो आप देख सकते हैं, मैं प्लेलिस्ट में दे दूंगा, प्रोवाइड कर दूंगा आई बटन में, तो आप देख लेना। थोड़ा सा थिंकिंग वाले क्वेश्चंस की तरफ आते हैं हम। क्वेश्चन नंबर फोर फर्स्ट पार्ट, इसने पूछा है क्या sine A plus B sine A plus sine B के इक्वल हो सकता है, पूछा है इसने, ठीक है, टू प्रूव। तो हम क्या करते हैं, let A equal to sixty, B equal to thirty degree ले लिया, ठीक है। कोई भी ऐसे एंगल ले सकते हैं, आपको कोई इशू नहीं है, ठीक है। अब हमें पता है साइन ए सिक्सटी लिया है मैंने, बी थर्टी लिया है, एल एच एस को सॉल्व कर रहे हैं हम, या साइन नाइन्टी, साइन नाइन्टी होता है वन, एक चीज़ ये आ गई। नेक्स्ट आर एच एस पे आते हैं, sine A plus sine B, sine sixty degree plus sine thirty degree, तो साइन सिक्सटी डिग्री कितना होता है रूट थ्री बाई टू, ये होता है वन बाई टू, ठीक है, तो root three plus one by two. तो क्या आप लोगों को लग रहा है ये दोनों इक्वल है? जी नहीं, ये इक्वल नहीं है। तो sine A plus B is not equal to sine A plus sine B, proved, ठीक है, ये अपन ने प्रूफ कर दिया कि साइन ए साइन बी के इक्वल नहीं होता। अगर आप 45 एंगल भी लेंगे यहाँ पे तो आपको यही ऐसा ही आंसर मिलेगा जो कि इक्वल नहीं आएगा। तो 45 एंगल लेके आप जरूर बताइए कमेंट में कि कितना आंसर आ रहा है आप लोगों का और वो इक्वल है या नहीं है।
इसके सेकंड पार्ट पे आओ, इसमें पूछा है क्या value of sine theta increase करती है जैसे जैसे थीटा इंक्रीज करता है, ठीक है। मैंने आपको बताई थी ना टेबल 0, 30, 45, 60, 90। ये साइन है, इसकी वैल्यू 0, 1 बाई 2, 1 बाई रूट 2, रूट 3 बाई 2, 1। ये तो पूछा है कि साइन थीटा की वैल्यू क्या इंक्रीज करती है जब थीटा इंक्रीज होता है? हाँ जी करती है, 0 से लेके 1 हो गई, ठीक है, तो ये इंक्रीज करेगी। अगर कॉस की बात करें तो 1 बाई 2 0। कॉस की बात करें तो जैसे जैसे थीटा इंक्रीज होता है कॉस थीटा की वैल्यू डिक्रीज होती है 0 की तरफ, ठीक है। तो दोनों का केस उल्टा है और यही क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में कि साइन थीटा की वैल्यू अगर थीटा इंक्रीज कर रहा है तो बढ़ेगी या कम होगी, ऐसे ही कॉस थीटा की वैल्यू इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी, प्रूफ करो। तो प्रूफ करने का मतलब क्या है, आपको बता देना है कि with the help of table we can see that sine theta value increases from 0 to 1 and the cos theta value decreases from 1 to 0, ठीक है, एज थीटा इंक्रीजेस। सो ये दो क्वेश्चन हो गए, ठीक है। यही आपका थर्ड पार्ट भी था एनसीईआरटी का। नेक्स्ट कराता हूं मैं आप, आप लोगों को। नेक्स्ट पूछ रहा है क्या sine theta equal to cos theta होता है for all values of theta. इसने पूछा क्या sine theta equal to cos theta होता है, तो हम थीटा को ले लेते हैं 30 डिग्री, ठीक है। तो साइन 30 कितना होता है 1 बाई 2, कॉस 30 कितना होता है रूट थ्री बाई टू, ठीक है। तो क्या आपको लग रहा है 1 by 2 equal to root three by two होता है? जी नहीं। तो ये क्वेश्चन स्टेटमेंट फॉल्स है कि साइन थीटा कॉस थीटा के इक्वल नहीं हो सकता किसी भी for all values of theta, ठीक है। थीटा की सारी वैल्यूज के लिए नहीं हो सकता, कुछ वैल्यूज के लिए हो सकता है। नेक्स्ट पार्ट कराता हूं मैं आप लोगों को। नेक्स्ट पार्ट पूछ रहा है cot A is not defined for a equal to 0। आप लोगों को पता है tan 0 equal to value क्या होती है 0, ठीक है। कॉट क्या होता है, तो कॉट 0 क्या हो जाएगा, कॉट होता है टेन का उल्टा, तो टेन का उल्टा मतलब जीरो बाई जीरो मतलब नॉट डिफाइंड, तो ये स्टेटमेंट ट्रू है। तो ये सब हमको पता कैसे चल रहा है यार, ये सब हमको पता चल रहा है हमारी उस टेबल से जो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताई थी ट्रिक, ठीक है, तो उसको याद कर लेना अच्छे से, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी एक्सरसाइज 8.2 डन हो गई है बिल्कुल अच्छे से, ठीक है। जो रिमेनिंग क्वेश्चन है वो सेम पैटर्न पे है जैसे मैंने आपको बताया। तो नेक्स्ट लेक्चर में एक्सरसाइज 8.3 रहेगी विद कॉन्सेप्ट और टाइप्स ऑफ क्वेश्चन बताऊंगा। कुछ 8 टू 10 टाइप से क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, बस उन्हीं को कर लेना, ठीक है, हो जाएगी trigonometry, कोई बिल्कुल रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। trigonometry के बाद आप लाऊंगा मैं क्वेश्चन पेपर्स लाऊंगा जो कि आपके बोर्ड्स में क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है, उससे रिलेटेड। तो यार आपको कैसा लगा ये लेक्चर बताना मुझे, कमेंट करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। अगर आप चैनल से न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है, और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जो फ्यूचर lectures मेरे आए आपसे कभी भी मिस ना हो, ठीक है। Thank you for all your valuable time, have a good day.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.